नमस्कार, आपका एन आई एस स्टूडियो में मैं डॉक्टर अलका राय, उप पुस्तकालय अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर विश्वविद्यालय दिल्ली स्वागत करती हूँ। यह पुस्तकालय सामग्री का व्यवस्थापन का तीसरा सत्र है। पिछले दो सत्र में हमने क्यों व्यवस्थित करना चाहिए, उसका क्या महत्व है लाइब्रेरी जो मटेरियल्स है या लाइब्रेरी की जो पुस्तकालय सामग्री है इसके बारे में पढ़ा, किस तरह कितने प्रकार के मटेरियल लाइब्रेरी में होते हैं, प्रिंट, नॉन प्रिंट, किताब, मैगजीन्स, इस सब का हमने पढ़ा। फिर इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज कितने तरह के होते हैं, e journals, e magazines, database, e exhibition, इन सब के बारे में हमने जानकारी ली। अब इस अध्याय में हम सीखेंगे कि ग्रंथालय सामग्री को व्यवस्थित करने के लिए क्या-क्या चरण होते हैं, यानी steps in organising the library material. सबसे पहले जो ग्रंथालय के जितने भी सामग्री यानी जो लाइब्रेरी के मटेरियल होते हैं उनको ऑर्गेनाइज करने के लिए अधिग्रहण यानी एक्विजिशन, संग्रह संवर्धन, कलेक्शन डेवलपमेंट और पुस्तकालय सामग्री का तकनीकी प्रक्रियाकरण, technical processing of library material, ये सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, क्योंकि जो लाइब्रेरी में हम अगर व्यवस्थापन की बात करते हैं और उसमें अगर हमने कोई टेक्निकल प्रोसेसिंग नहीं किया लाइब्रेरी मटेरियल का तो वह एक तरह से यूजलेस यानी बेकार हो जाता है, हमारे किसी यूज का नहीं है। तो अब आगे की स्लाइड में हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। एक्विजिशन, पुस्तकालय के व्यवस्थापन के लिए ग्रंथालय यानी लाइब्रेरियन को सर्वप्रथम यह जानना आवश्यक है कि उसे क्या चाहिए, क्योंकि लाइब्रेरियन का जो सबसे पहला काम होता है कि उसको यह पता होना चाहिए कि उसकी उपयोगिता की क्या ज़रूरतें हैं, किस तरह की किताबों की उनको आवश्यकता है। सबसे महत्वपूर्ण काम होता है। इसके लिए जानना जरूरी है कि ग्रंथालय संग्रह की क्या आवश्यकता है, कि किस तरह के कलेक्शन है, हमारे यूजर्स की क्या आवश्यकता है, किस तरह की डिमांड आ रही है, उसके हिसाब से हमको एक्विजिशन करना होता है। कलेक्शन डेवलपमेंट, जैसे लाइब्रेरी में हमेशा अपडेट किया जाता है कि किताबें नई खरीदी जाती हैं, उसके लिए बहुत सारा प्रक्रिया होती है। जैसे कई बार एग्जीबिशन लगा दिया जाता है जिसमें आपके जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ के जो भी स्टूडेंट हैं, टीचर हैं, सब आते हैं और जो भी मटेरियल है उसको रिकमेंड करते हैं और लाइब्रेरी उसको खरीदती है। तो उसमें भी कई प्रोसेस है। अगर हम लाइब्रेरी में कलेक्शन डेवलपमेंट का को इनिशिएट करते हैं तो उसमें कई प्रोसेस होते हैं। जैसे कि उसमें हम पहले चेक करते हैं कि जो भी हमारे पास रिक्वेस्ट आई है किसी भी हमारे यूजर से कि ये किताब चाहिए, तो हम उसको चेक करते हैं अपने लाइब्रेरी कैटलॉग में कि ऐसा तो नहीं कि पहले से ये किताब मौजूद है, या कोई भी ई रिसोर्स है तो उसको हम चेक करते हैं डेटाबेस में कि ऐसा तो नहीं कि पहले से मौजूद है। तो उसको हम लोग पहले डुप्लीकेट चेकिंग करते हैं।
अगर उपलब्ध है तो उसको हम अपने यूज़र को बताते हैं कि आपकी लाइब्रेरी में पहले से मौजूद है। अगर नहीं है तो हम फिर उसके लिए जो प्रक्रिया होती है कि उसकी लिस्ट बनाते हैं, उसको हम अप्रूवल के लिए जो हमारे जो ऊपर के ऊपर एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं उनसे अप्रूवल लेते हैं। उसके बाद हम लोग उसको ऑर्डर प्लेस करते हैं, जो भी बुक वेंडर हो या पब्लिशर हो उसको हम लोग ऑर्डर प्लेस करते हैं, जिसमें कि वो सारी डिटेल्स होती है कि कितने प्राइस की वो किताब होगी, कितना कॉपीज़ हमको चाहिए, कौन सा एडिशन चाहिए, मतलब किस ईयर का पब्लिकेशन होना चाहिए, पब्लिशर कौन होगा, उसका आईएसबीएन नंबर सेम होना चाहिए। क्योंकि आईएसबीएन जैसे कि पीछे भी जो हमने बात किया कि किताब, हर किताब यूनिक होती है, अब उसको एक आईएसबीएन नंबर मिलता है, उसका एक स्वतंत्र अपना एक आइडेंटिटी होती है। तो अगर कई बार जैसे कोई किताब उसको अपडेट किया, एडिट किया, उसका कोई नया एडिशन आया तो उसमें उसका आईएसबीएन नंबर बदल जाता है। तो वो ध्यान रखना होता है कि हमने जिस आईएसबीएन नंबर की किताब को मांगा है वही हमें आनी चाहिए। और यह भी बहुत महत्वपूर्ण होता है कि जैसे वित्तीय सीमा में सामग्री का चयन करना, कि हर लाइब्रेरी का अपना एक फंड होता है। जैसे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं तो हर डिपार्टमेंट का कुछ फंड एलोकेट होता है, तो उस फंड के अंतर्गत कितना अवेलेबल है किस डिपार्टमेंट में, तो उसी के हिसाब से मटेरियल भी सिलेक्ट होते हैं जो कि based on the availability of the funds. फिर जो भी सामग्री, जैसे कि कोई किताब हमने जो भी ऑर्डर किया तो उसको क्या करना है, एक्वायर करना है हमको, उसको अपने लाइब्रेरी में उसकी एंट्री होती है। जैसे एक्सेशन रजिस्टर है तो हर किताब का एक एक्सेशन रजिस्टर होता है, इसमें हर किताब का एक एक्सेशन नंबर होता है जिसको हम एंट्री करते हैं, जिससे कि उसको वो जो नंबर है वो यूनिक नंबर होता है और उसमें पूरी डिटेल किताब की कि कौन उसका लेखक है, क्या टाइटल है, कौन पब्लिशर है, किस ईयर में पब्लिश हुई है, कोई एडिशन है तो उस एडिशन का डिटेल, किस शहर में हुई है, कौन से वर्ष में हुई है और कितने पेजेस हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन के साथ फिर वेंडर की डिटेल पूरी होती है एक्सेशन रजिस्टर में कि बिल नंबर, कितने अमाउंट की किताब थी, जिस पे कितना डिस्काउंट दिया गया और कितने में किताब हमने खरीदी है। तो इस तरह की ये सारी डिटेल्स जो होती है हम एक्सेशन रजिस्टर में भी करते हैं। और आजकल ज़्यादातर लाइब्रेरी में लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर भी इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि एक कोहा का एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, तो उसमें भी एंट्री होती है, उसकी एक्सेशनिंग होती है, सारी ये सारी डिटेल्स वहाँ भी एंट्री की जाती है। फिर अधिकृत नई सामग्री के अभिलेख तैयार करना, कि अब उसका पूरा जो रिकॉर्ड जो मैंने बताया कि उसके सारे रिकॉर्ड्स की किताब में क्या-क्या है उसका पूरा डिटेल्स की एंट्री की जाती है। टेक्निकल प्रोसेसिंग, जैसे मैंने पहले भी बताया कि बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा होता है लाइब्रेरी के डेली के काम काज का, उसमें कई चरण आते हैं, जैसे प्रोसेस न्यू मटेरियल, कि पहले नई सामग्री का तकनीकी जैसे एक्सेशनिंग उसकी होती है, फिर उसका पूरा डिटेल आ गया आपके सॉफ्टवेयर में भी और आपके जो एक्सेशन रजिस्टर होता है उसमें भी किया डाला जाता है। सामग्री को वर्गीकृत करना यानी क्लासिफिकेशन ऑफ मटेरियल, ये भी सबसे महत्वपूर्ण है। अगर हम जैसे ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि किसी लाइब्रेरी में किताबों को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर पे हम अरेंज कर दें, तो उसमें क्या होगा कि अगर हम ए से, अगर मान लीजिए कि हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में किताबों को वर्गीकृत करते हैं या अरेंज करते हैं लाइब्रेरी में, तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि ए अगर अल्फ़ाबेट से हमारी पॉलिटिकल साइंस की किताब है तो अगली भी पॉलिटिकल साइंस की होगी, वो किसी और विषय की होगी। तो इसलिए क्लासिफिकेशन किया जाता है सब्जेक्ट के बेस पे। तो क्लासिफिकेशन के भी जो स्कीम्स हैं आपने अपने पिछले अध्यायों में पढ़ा होगा कि एक तो डॉक्टर रंगनाथन का कोलन क्लासिफिकेशन स्कीम है, डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन स्कीम है, ये सारा एक किताबों को क्लासीफाई करने के लिए उनके सब्जेक्ट के आधार पे। अब उदाहरण के लिए जैसे अगर बात करें डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन की, तो इसमें एक अल्फ़ा न्यूमेरिक कॉम्बिनेशन होता है, नंबर दिया जाता है जिसको कॉल नंबर कहते हैं। ये कॉल नंबर भी दो, एक तो बुक नंबर और क्लास नंबर, इन दो का कॉम्बिनेशन होता है जिसको कॉल नंबर कहा जाता है। तो अगर कोई भी किताब है उसको हम सब्जेक्ट के बेस पर, जैसे डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन की अगर बात किया जाए तो उसमें ट्रिपल जीरो से लेकर नाइन हंड्रेड तक उन्होंने सब्जेक्ट कैटेगराइज किया है। तो जैसे लाइब्रेरी साइंस ट्रिपल जीरो में आता है, चाहे कंप्यूटर साइंस भी ट्रिपल जीरो में आता है, लेकिन थ्री हंड्रेड जो है वो सोशल साइंस है। और सोशल साइंस के अंतर्गत जितने सब्जेक्ट आते हैं, जैसे कि मान लीजिए पॉलिटिकल साइंस की हम बात करते हैं तो वो थ्री ट्वेंटी है, इकोनॉमिक्स थ्री फोर्टी है, तो ऐसे ही लिटरेचर जो है वो एट हंड्रेड में आता है, हिंदी चाहे इंग्लिश, तो उसके अलग-अलग फिर नंबर और सब कैटेगरी होते हैं। तो इनको वर्गीकृत करने से, क्लासिफिकेशन करने से ये फ़ायदा होता है कि जो किताबें होती हैं वो अल्फ़ा न्यूमेरिक ऑर्डर में अरेंज होती है लाइब्रेरी में कि शेल्फ पे, जिससे कि यूज़र को बहुत आसानी होती है कि वो सीधे शेल्फ पे जाए और वो असेंडिंग ऑर्डर में होता है कि इसका एक जो मैंने अभी कहा कि अगर हम एक्सेशन नंबर से सिर्फ अरेंज कर दें, चाहे हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में कर दें, तो उससे हमारी जो यूज़र का है उसका जो सीमा है बहुत लिमिटेड, मतलब बहुत लिमिट में हो जाएगा कि अगर वो लाइब्रेरी साइंस की कोई किताब को देखने गया तो ज़रूरी नहीं कि उसके बगल की दस किताबें लाइब्रेरी साइंस की होगी, लेकिन अगर वो क्लासीफाई है किसी भी क्लासिफिकेशन स्कीम के अंतर्गत, तो इसका मतलब है कि उस नंबर की जितनी भी किताबें होंगी उसके आसपास होंगी और यूज़र के लिए एक तरह से एक्सपोजर होता है कि वो एक किताब ढूंढने जाता है और उसको दस और किताबें या बीस पचास किताबें और वहाँ पे उसी से संबंधित वहाँ पे मिल जाती हैं।
फिर सामग्री को सूचीकृत करना यानी कैटलॉगिंग करना, इसमें जितने भी बिब्लियोग्राफिक डिटेल्स होते हैं किताब के, कि किताब के लेखक कौन है, उसके कोई और लेखक हैं, दो लेखक हैं, तीन लेखक हैं, अगर जॉइंटली लिखा गया तो उन सबका डिटेल्स, पब्लिकेशन का ईयर, कब प्रकाशित हुई, कौन से शहर से प्रकाशित हुई, कौन प्रकाशक है, तो इस तरह की जितनी भी सूचना है वह आपको कैटलॉग में मिलता है। इसके अलावा कुछ कीवर्ड्स, जैसे अगर लाइब्रेरी साइंस के एक्विजिशन पे कोई किताब है, अधिग्रहण पे, तो हम उसमें कीवर्ड डाल देते हैं, अधिग्रहण, library, university library, college library, इस तरह का कुछ भी कीवर्ड्स डालते हैं ताकि जब भी सर्च करें तो उससे संबंधित और भी जितने मटेरियल या किताबें हों वो भी आपके रिजल्ट में आती है, जिसको मेटा डेटा भी हम कहते हैं। तो ये कैटलॉगिंग का एक इसीलिए उपयोग किया जाता है कि उसका मैक्सिमम जो भी हमारे रिसोर्सेज हैं उनका मैक्सिमम यूज हो पाए। भौतिक प्रक्रियाकरण, फिजिकल प्रोसेसिंग। अब जैसे लाइब्रेरी में किताब आती है तो जिस लाइब्रेरी में आएगी वहाँ का स्टैम्प उस पर ज़रूर लगेगा, नहीं तो किताब, क्योंकि उससे क्या होता है कि आइडेंटिटी होती है किताब की, कि अगर एन आई एस की किताब है, कि लाइब्रेरी की किताब है तो उस पर एन आई एस का स्टैम्प लगा होगा और उसमें एक्सेशन नंबर लिखा जाता है। फिर जो कॉल नंबर की हमने बात किया क्लासिफिकेशन करके उस कॉल नंबर को लिखा जाता है। फिर उसमें पेस्टिंग की जाती है ड्यू डेट स्लिप, क्योंकि ड्यू डेट स्लिप पे भी लाइब्रेरी का डिटेल रहता है, प्लस उसमें आपका कॉल नंबर, एक्सेशन नंबर सब मेंशन होता है और उसमें एक डेट होता है कि जैसे हम कोई भी यूजर लाइब्रेरी से किताब ले जा रहा है तो उस पर किस डेट पे उसको लौटाना है वो डेट वहाँ पे मेंशन होती है। तो इसके लिए हम लोग ड्यू डेट स्लिप भी लगाते हैं किताब के पीछे एकदम लास्ट पेज पे। फिर लेबलिंग, आजकल जैसे बार कोड स्कैनर चल रहा है तो हम लोग बार कोड लेबल निकालते हैं कि जिसमें उसमें class, accession number, call number सबकी डिटेल होती है और स्कैन करके उसको इशू और रिटर्न लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर की सहायता से हम लोग करते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि संसाधनों का प्रदर्शन, डिस्प्ले ऑफ द रिसोर्सेज, क्योंकि अगर मान लीजिए किसी महीने में मेरे लाइब्रेरी में 200 किताबें आई पर हमने किसी को नहीं बताया अपने यूजर्स को, क्योंकि किताबें तो अलग-अलग जगह पे जैसे क्लासिफिकेशन के बेस पे शेल्फ पे चली जाएंगी, पर अगर हमने उसका डिटेल अपने यूजर्स को नहीं बताया या हमने कुछ नई किताबों को डिस्प्ले में नहीं लगाया तो एक तरह से उनका जो उपयोग है वो कम हो जाता है। तो आजकल जैसे ईमेल के थ्रू लोग भेज देते हैं कि आज दो इतनी न्यू अराइवल्स हैं, इस, इस समय लाइब्रेरी में इतनी किताबें आई हैं, उनके डिटेल्स के साथ कि उनका पूरी बिब्लियोग्राफिक डिटेल कॉल नंबर के साथ भेज दिया जाता है ताकि यूजर्स आके उन किताबों को शेल्फ पे चेक कर सकें, देख सकें और ले जा सकें।
और लास्ट में भंडारण और सेल्विंग कि उनको स्टोर करना और शेल्फ पे प्रॉपरली अरेंज करना, ये सबसे महत्वपूर्ण काम होता है लाइब्रेरी का, जिसमें कि अगर किताबें शेल्फ पे अपने सही जगह पे नहीं है, जैसे कि जो पर्पज़ है व्यवस्थापन का, उसमें पहला यही है कि हर किताब का अपना एक जगह है, हर मटेरियल का अपना एक जगह है, तो उस जगह पे वो है कि नहीं, अगर नहीं है तो इसका मतलब है किताब मिसिंग है। क्योंकि आ, कोई भी यूज़र जब कैटलॉग सर्च करके कॉल नंबर से उस किताब को ढूँढने जाएगा और अगर वो किताब अपनी जगह पे नहीं है जहाँ उसको होना चाहिए, तो इस एक तरह से वो एक किताब नहीं है लाइब्रेरी में, क्योंकि यूज़र को वो नहीं मिल रही है, उसकी जगह कहीं और है। तो इसलिए शेल्विंग, रीशेल्विंग इस तरह के काम जो कि डेली लाइब्रेरी में होते हैं। धन्यवाद।